देखो, आज और कल में करीब पांच छह movie सीरीज रिलीज हुई है, जिनमें से मैंने एक sanak देखी जो कि मैंने सिर्फ विद्युत सर की एक्शन की वजह से देखी थी। और sanak movie को देखा जाए तो ये ओवरऑल काफी ठीक है, लेकिन एक्शन एकदम वर्ल्ड क्लास, इसीलिए इस movie के बारे में मुझे ऐसा कुछ लगा नहीं जिसके लिए मैं एक स्पेशल वीडियो बनाऊं। इसके बाद दूसरी बॉलीवुड movie रिलीज हुई थी rashmi rocket, जिसके रिव्यूज मैंने देखे तो मैंने सोचा कि अभी के लिए इसे देखना कैंसिल कर देते हैं क्योंकि फिलहाल देखने के लिए काफी कुछ है। और फिर जिस movie के लिए मैं सबसे ज्यादा एक्साइटेड था वो थी Vicky Kaushal स्टारर उधम सिंह, क्योंकि इसके trailer को देखकर ही मुझे ऐसा लगा था कि इस movie में हमें काफी कुछ देखने को मिल सकता है और कुछ ऐसी बातें भी सामने निकल कर आएंगी जो कि हम एक वीडियो में डिस्कस कर सकते हैं। ट्वेल्थ अगस्त को amazon prime ने हमें इस साल की बेस्ट movie दी थी जिसका नाम था शेरशाह। और अब उधम सिंह को देखने के बाद मैं यही कहना चाहूंगा that Amazon Prime has given us another one of the best movie of this year. अब मैं शेरशाह और उधम सिंह के बीच कोई कंपैरिजन नहीं करने वाला, लेकिन जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं मैं उनसे कहना चाहूंगा, हो सकता है आप में से काफी लोगों को उधम सिंह movie उतनी ज्यादा पसंद ना आए जितनी कि आप सोच रहे हैं। अब मैंने ऐसा क्यों कहा तो आइए review में डिस्कस करते हैं। जैसा कि आप नाम से ही समझ गए होंगे कि फिल्म हमारे देश के अनसंग हीरो sardar udham singh की लाइफ पर फोकस्ड है, जिसमें दिखाया गया कि उन्होंने कैसे 1940 में जनरल डायर को मारकर जलियांवाला बाग हत्याकांड का बदला लिया। जनरल डायर उस समय 1919 में पंजाब में लेफ्टिनेंट गवर्नर थे, जो कि जलियांवाला बाग में सैकड़ों लोगों की मौत का कारण थे। और इन्हीं सैकड़ों लोगों की मौत का बदला लेने के लिए हमारे हीरो उधम सिंह कैसे आजादी की लड़ाई में कूद पड़ते हैं और कैसे जनरल डायर की मौत की वजह बनते हैं, ये सब आपको इसमें देखना होगा। और बस जलियांवाला बाग हत्याकांड और जनरल डायर की मौत से लेकर उधम सिंह के शहीद होने तक की पूरी जर्नी हमारे सामने इस फिल्म में प्रेजेंट की है। अब बात करते हैं movie के कुछ पॉजिटिव पॉइंट्स के बारे में। नंबर वन, एक्टिंग परफॉर्मेंसेस। इस movie को देखने का मेरा जो सबसे बड़ा रीजन था वो थे Vicky Kaushal. इस नेशनल अवार्ड विनिंग एक्टर ने एक बार फिर से अपने जबरदस्त एक्टिंग से लोगों का दिल, किडनी, दिमाग सब जीत लिया है। और मैं आज ही एक बात कहना चाहूंगा, ये एक्टर अपनी जनरेशन की बाकी सभी एक्टर से काफी आगे निकल चुका है। उरी में जैसे आपने देखा था कि इन्होंने अपने टैलेंट से पूरे देश में अपना नाम कर लिया था, और उसी लेवल की परफॉर्मेंस हमें इस बार भी इस movie में देखने को मिलती है। यार क्या डायलॉग डिलीवरी है। और मैं तो कहता हूँ कि इनको डायलॉग की जरूरत ही नहीं है, जब सब कुछ इनकी आंखों में साफ नजर आता है। इनकी आंखें, बॉडी लैंग्वेज, चलने का स्टाइल, ये सब बातें अपने आप में एक अलग ऑरा पैदा करती हैं। एंड हमें कहना होगा कि जैसे हमने उरी में Vicky Kaushal को नहीं बल्कि इंडियन सोल्जर को देखा था, वैसे ही हमने इसमें Vicky Kaushal को नहीं बल्कि उधम सिंह को देखा है। नंबर टू, सिनेमेटोग्राफी। अरे भाई क्या सिनेमेटोग्राफी है इस movie की। शुरू से लेकर एंड तक movie की सिनेमेटोग्राफी आंखों को सुकून देती है। एक एक फ्रेम को इतने ब्यूटीफुली तरीके से कैप्चर किया गया है कि मैं बता भी नहीं सकता। और आज जब मैंने इस बात पर थोड़ा ध्यान दिया तो मुझे नजर आया बॉलीवुड मूवीज की सिनेमेटोग्राफी काफी बेटर होती जा रही है, फिर वो चाहे बिग बजट movie हो या फिर लो बजट। और उधम सिंह में भी इसकी सिनेमेटोग्राफी इसका काफी स्ट्रॉन्ग पॉइंट हमारे सामने निकल कर आता है, जिसे आप खुद भी ये फिल्म देखते वक्त महसूस करेंगे। नंबर थ्री, सेट प्रोडक्शन। इसकी सिनेमेटोग्राफी एंड इसका सेट प्रोडक्शन दो बड़े रीजन हैं जिसकी वजह से एक टाइम के लिए आप सिर्फ इस movie को देखते नहीं है बल्कि उसमें घुस जाते हैं और आपको लगेगा कि ये सब आपकी आंखों के सामने चल रहा है। एक एक सेट इतनी डिटेलिंग के साथ बनाना कसम से कोई हलवा नहीं है। अब इसी पॉइंट में हम देखें तो कॉस्ट्यूम डिजाइन और मेकअप, इनके लिए मेरे मुंह से सिर्फ एक ही शब्द निकलता है,
वाह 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 वाह।
जिन्होंने भी सेट प्रोडक्शन, कॉस्ट्यूम डिजाइन और मेकअप किया है उनको तो स्पेशल एक अवार्ड मिलना चाहिए। अब देखो, वीडियो की स्टार्टिंग में मैंने आपसे कहा था कि movie शायद हर किसी को पसंद ना आए, और वो मैंने इस टाइप के ऑडियंस के लिए कहा था जिन्हें हर पंद्रह मिनट के बाद कोई नया ट्विस्ट चाहिए, या फिर आपको ऐसी फिल्में देखना पसंद हो जिसमें मसाला हो, तो ये फिल्म आपके लिए नहीं है। movie शुरू के एक घंटा आपसे सिर्फ एक ही चीज मांगती है और वो है पेशेंस। लेकिन उसके बाद ये movie आपको जहां लेकर जाएगी उसे देखकर आपके रोंगटे खड़े के खड़े रह जाएंगे। यार डायरेक्शन क्या होती है सीखो इस बंदे से कुछ। एक movie में तीन चार स्टोरीज जिस तरह से सुजीत सर ने दिखाई है उसके लिए बिग सैल्यूट है इनको। ये होता है रियल सिनेमा और इसके लिए ऑडियंस का मैच्योर होना काफी जरूरी है, वरना आजकल मैक्सिमम लोगों को चाहिए सिर्फ मसालेदार मूवीज जिसमें हीरो सिर्फ एक बार शर्ट उतार दे और फिर कहते हैं कि वाह मजा आ गया, क्या एक्टिंग की है। देशभक्ति पर मूवीज की बात आती है तो हमें मैक्सिमम मूवीज में दिखाया जाता है कि हमारा हीरो सभी दुश्मनों को अकेला खत्म कर देता है, लेकिन देशभक्ति को एक अलग वे में कैसे प्रेजेंट किया जाता है ये आपको इस movie में देखकर पता चलेगा। तो ओवरऑल मैं कहूंगा कि Udham Singh is another one of the best movie of Shoojit Sircar and one of the best movie of this year. मेरी तरफ से movie को मिलते हैं फोर आउट ऑफ फाइव स्टार्स। मैं दोबारा रिपीट करता हूँ, बस थोड़ा सा पेशेंस मांगती है movie, अगर वो आप में है तो ये movie भी आपके लिए है, क्योंकि इसकी सिंप्लिसिटी ही इसकी सबसे यूनिक बात है। सो आई होप आपको ये review हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना, और ऐसे movie सीरीज रिव्यूज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना।